हेलो बच्चों, सभी को तो गुड मॉर्निंग। आज हम फिर से आप सभी लोगों के लिए लेकर आ चुके हैं महत्वपूर्ण प्रश्नों की यह एक कैप्सूल क्लास है। प्यारे बच्चों, आज की इस क्लास में हम लोग करने वाले हैं रसायन विज्ञान यानी Chemistry की जो है महत्वपूर्ण प्रश्नों का डिस्कशन, ठीक है। और आ, कोशिश ये रखना कि जितना क्वेश्चन हम कराएँगे याद कर लेना, रट लेना, दोबारा से ना पढ़ना पड़े, है ना। ये अंदर से कोशिश होना चाहिए आपको आज के ही क्लास में। और डेली यह क्लास सुबह में छः बजे होती है, इसलिए आप डेली कर लिया करो, ठीक है, है ना। अगर 95 प्लस लाना है तो, क्योंकि एक साथ याद करने बैठोगे तो याद नहीं होगा, थोड़ा थोड़ा करोगे तो पता ही नहीं चलेगा, पूरा याद हो जाएगा, ठीक है। चलिए तो शुरू करते हैं आज की यह क्लास। सभी को हमारी तरफ से सबसे पहले तो जय माँ सरस्वती, है ना, जय माँ सरस्वती। आप सभी लोग माँ सरस्वती का नमन आप लोग भी करें, ठीक है, ठीक है। सभी को जय माँ सरस्वती। और सभी लोग सच्चे मन से एक बार माँ सरस्वती का नमन करें, कमेंट में एक बार कमेंट करें। फिर हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर एक की तरफ। क्वेश्चन नंबर एक आप लोगों के सामने है, चालकत्व को परिभाषित कीजिए। अच्छा, आज हम इसी चैप्टर का जो है मास्टर क्लास लेने वाला हूं, जो चैप्टर का क्वेश्चन करा रहे हैं, ठीक है। चालकत्व को परिभाषित करिए, चालकत्व तथा प्रतिरोध के बीच संबंध बताइए, है ना। चालकत्व क्या होता है, देख लो भैया, चालकत्व क्या होता है बताओ। चालकत्व किसे कहते हैं, बोलो। चालकत्व किसे कहते हैं, किसी को पता है चालकत्व किसे कहा जाता है? बोलो भाई, किसी को पता है चालकत्व किसे कहा जाता है, बताओ। देखो, वैद्युत प्रतिरोध जो होता है उसके व्युत्क्रम को क्या कहा जाता है, चालकत्व कहा जाता है। वैद्युत प्रतिरोध, प्रतिरोध है ना, प्रतिरोध के व्युत्क्रम को, व्युत्क्रम को क्या कहा जाता है, चालकत्व कहा जाता है, तत्व कहा जाता है, कहा जाता है। वैद्युत प्रतिरोध के व्युत्क्रम को चार चालकत्व कहा जाता है, ठीक है, है ना, चालकत्व कहा जाता है। और जो चालकत्व होता है ना, जो चालकत्व होता है इसको सी से प्रदर्शित किया जाता है और प्रतिरोध के साथ संबंध वन अपान आर हो जाएगा। ये चालकत्व का संबंध हो जाता है। ये कैप्सूल नंबर एक है, ध्यान से समझ लेना, आप इतना ही एग्जाम में लिख कर आना। अच्छा, इसका मात्रक भी साथ में याद करते चलो प्यारे दोस्त, मात्रक क्या होगा, मात्रक तो चालकत्व का मात्रक क्या होता है, ओम इनवर्स होता है, है ना, ओम इनवर्स होता है, सेमी, अच्छा ओम इनवर्स होता है, इसको महो भी कहा जाता है, महो भी कहा जाता है, या सीमेंस, सीमेंस भी कहा जाता है। चालकत्व का मात्रक ये सब होते हैं, ओम इनवर्स या महो या सीमेंस, ये मात्रक होता है, है ना। तो चालकत्व क्या होता है, विद्युत प्रतिरोध का व्युत्क्रम, चालकत्व होता है। अच्छा एक बात ध्यान से समझना, विद्युत प्रतिरोध का काम क्या होता है? कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, एकदम फ्री माइंड से याद करो यार। दो क्वेश्चन कम करेंगे लेकिन जो याद होगा दोबारा नहीं पढ़ना पड़ेगा एग्जाम तक, ये सोच के पढ़ो भाई। इसी क्लास का यही उद्देश्य है। दो क्वेश्चन कम पढ़ो चलेगा यार, लेकिन ऐसा पढ़ लो कि दोबारा इस क्वेश्चन को देखना ना पड़े। अच्छा ये मुझे बताओ कि भैया चालकत्व का मतलब क्या होगा? देखो विद्युत प्रतिरोध का मतलब क्या होता है? धारा के मार्ग में अवरोध, है ना, यही बताया था मैंने। बोलो मेरे प्यारे भाई, यही बताया था प्यारे बच्चे, यही बताया था ना प्यारे भाई, सभी लोग, बहन भी बताओ, यही बताया था। तो चालकत्व विद्युत प्रतिरोध का व्युत्क्रम है, मतलब यह विद्युत धारा को चालन करवाता है, चालन करवाता है, यानी चालकत्व तो जितना अधिक रहेगा विद्युत धारा उतना ही तेजी से बहेगा, है ना। चलो जी बात अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। और हाँ, आगे बढ़ने से पहले आप सभी लोगों को मैं बता दूं, आप सभी लोगों के बोर्ड परीक्षा के बेहतरीन तैयारी के लिए ये शिखर 2.0 बैच का आगाज हो चुका है। मात्र सात सौ निन्यानवे रुपये में आपकी बोर्ड परीक्षा की पूरी तैयारी कराई जा रही है। दो हज़ार बोर्ड पच्चीस बोर्ड परीक्षा की alpha institute प्रो ऐप पर आप ज्वाइन कर सकते हो। ये किताबें भी आपको सात सौ निन्यानवे में ही दी जाएंगी, मतलब सात सौ निन्यानवे में आपको पूरी चैप्टर वन से क्लास दी जा रही है और अक्टूबर तक आपका सिलेबस कंप्लीट कराया जाएगा। साथ साथ में ये किताबें भी उसी में दी जाएंगी, आपके घर तक पहुंचाई जाएंगी। जबरदस्त किताब है भाई साहब टॉपर बनाने के लिए आपको, है ना। बस आप किताब में जो चीज़ें दी गई होंगी पढ़ लेना, वरदान हो जाएगा आपकी बोर्ड परीक्षा के लिए, ठीक है। चलो जी अगला क्वेश्चन चलते हैं। अच्छा ये किताब घर तक पहुंचाई जाएंगी ना, ज्वाइन कैसे करना है आपको मैं बता देना चाहता हूँ, देख लेना alpha institute pro app download करके ज्वाइन कर सकते हो, या फिर ये नंबर है नौ सौ तीस पाँच सौ सतहत्तर तेरह पचहत्तर, इस पर Call करके भी आप जानकारी ले सकते हो और ज्वाइन भी करके अपनी तैयारी को बेहतरीन कर सकते हो। चलो अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? विद्युत अपघटनी विलयन में विशिष्ट चालकता, अच्छा जी, और मोलर चालकता को परिभाषित कीजिए। यानी आपसे क्या पूछ रहा है, विशिष्ट चालकता और मोलर चालकता। तो विशिष्ट चालकता क्या होता है, ध्यान से समझना। विशिष्ट चालकता है ना, क्या होता है, किसको किसको आ रहा है भैया, किसको किसको आ रहा है भैया विशिष्ट चालकता, बताओ। विशिष्ट चालकता किसको किसको आ रहा है, सभी को आ रहा है या किसी को नहीं आ रहा है? क्या होता है विशिष्ट प्रतिरोध के व्युत्क्रम को, इसको विशिष्ट प्रतिरोध के व्युत्क्रम को क्या बोलते हैं, विशिष्ट चालकता कहते हैं। विशिष्ट, विशिष्ट प्रतिरोध, प्रतिरोध के व्युत्क्रम, व्युत्क्रम को क्या कहा जाता है, विशिष्ट चालकता कहा जाता है। विशिष्ट चालकता कहा जाता है, विशिष्ट चालकता कहा जाता है। विशिष्ट प्रतिरोध के व्युत्क्रम को, उल्टा को क्या बोला जाता है? विशिष्ट चालकता बोला जाता है। क्लियर है? कोई दिक्कत तो नहीं है ना? अच्छा, विशिष्ट चालकता को कप्पा के से, कप्पा के से क्या करते हैं? प्रदर्शित करते हैं, है ना, प्रदर्शित करते हैं, करते हैं। अगर आपको आ रहा है, है ना, तो आप हमसे पहले क्वेश्चन का आंसर देने की कोशिश करो, ठीक है। कप्पा के इज इक्वल टू क्या होता है? Kappa K is equal to one upon rho, विशिष्ट चालकता का व्युत्क्रम। अच्छा, इसका मात्रक क्या होगा? चलो जी भैया मात्रक पढ़ लेते हैं। मात्रक की बात करोगे तो मात्रक क्या होगा? देखो इसका मात्रक होता है ओम इनवर्स सेमी इनवर्स, है ना, ये होता है, या फिर महो सेमी इनवर्स लिख सकते हो, या सीमेंस सेमी इनवर्स लिख सकते हो। ये इसका मात्रक होता है किसका? विशिष्ट चालकता का। अच्छा सर ये तो हो गया, आप तो मोलर चालकता भी यहाँ पे पूछा है। चलो जी भैया मोलर चालकता भी पढ़ लेते हैं, है ना। चलो जी भैया मोलर चालकता भी पढ़ लेते हैं। मोलर चालकता, मोलर चालकता, मोलर चालकता भी देख लेते हैं। मोलर चालकता क्या होता है बोलो? मोलर चालकता क्या होता है प्यारे दोस्त, बताओ सभी लोग। मोलर चालकता क्या होता है? एक मोल ऐसे विद्युत अपघट्य की चालकता जिसमें क्या हो, एक मोल विद्युत अपघट्य घुला हो, उसकी चालकता क्या कहलाता है? मोलर चालकता कहलाता है, है ना। क्या लिखोगे? ऐसे विद्युत अपघट्य, अपघट्य की चालकता, कहता, चालकता जिसमें क्या हो, जिसमें, जिसमें एक मोल, एक मोल क्या घुला हो, विद्युत अपघट्य घुला हो, विद्युत अपघट्य घुला हो, घुला हो, क्या कहलाता है बताओ? मोलर, मोलर चालकता कहलाता है, कहलाता है, है? जैसे आपके सामने ले लो, ले लो, ले लो, ले, ले लो, एक हम क्या बना दिया यहाँ पे, विलयन बना दिया, इसमें हमने डाल दिया क्या, एनोड और कैथोड, है ना। अब इस विलयन की में अगर मान लो एक मोल यहाँ पे हम लोग क्या घोल दें, विद्युत अपघट्य घोल दें, तो इस विलयन की जो चालकता होगी वह मोलर चालकता हो जाएगी। इसको आपको पता है लैम्डा एम से प्रदर्शित किया जाता है। Lambda M is equal to क्या होता है, कपड़ा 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 कप्पा के इंटू एक हजार, एक हजार बटे एम होता है। ये होता है इसका formula, lambda M is equal to kappa K into एक हजार बटे एम होता है। यह इसकी फार्मूला होती है। याद रहेगा एग्जाम तक। अच्छा याद रहेगा एग्जाम तक। अच्छा एक संबंध, एक चीज मैं आपसे पूछना चाहता हूं, पूछ लूं कहो तो, इसका मात्रक, इसका मात्रक।
अभी कमेंट में कमेंट कर सकते हो, कर सकते हो। मात्रक जरूरी है, याद रहना चाहिए एग्जाम तक, क्योंकि पूछा जाता है इसका मात्रक, है ना। यहाँ पे यम क्या है भैया? यम है आपका सांद्रता, है? और कप्पा के क्या है भैया? ये भैया विशिष्ट चालकता है, है ना। या तो याद होगा, क्यों भैया? यह विशिष्ट चालकता है, याद होना चाहिए एग्जाम तक, कोई गड़बड़ी नहीं, है ना। अच्छा, अब इसके बाद हम जो क्वेश्चंस लेकर आए हैं, ये इसके पहले एक बार मैं करा चुका हूँ, फिर भी लेकर आया ताकि आपका ध्यान देखूं, ध्यान किधर है, क्वेश्चन इधर है, जवाब किधर है, कमेंट में देखने के लिए, ठीक है। फिर भी मैं करा देता हूँ क्वेश्चन। क्या है? कोलराउश का नियम। इससे पहले मैंने करा चुका है कैप्सूल क्लास में, लेकिन देखो कौन कौन बच्चा कर लेता है, है ना। कोलराउश का नियम, कोलराउश का नियम, राउस का नियम कौन कौन बच्चा कर लेता है, ये मैं देखना चाहता हूँ, कमेंट में देखना, देखूंगा मैं। क्यों? क्योंकि इसको मैंने इससे पहले कैप्सूल क्लास में ही कराया था। याद है तो करना, नहीं याद है तो देख के करना, लिंक करना जरूर। सर होमवर्क कितना जल्दी नहीं है, होमवर्क नहीं है, ये क्लास वर्क है, क्लास में करना है, चैट बॉक्स में करना है, ठीक है। चलो जी नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग। क्या है? प्रबल तथा दुर्बल विद्युत अपघट को उदाहरण द्वारा समझाइए, है ना। तो देखो प्रबल विद्युत अपघट के बारे में समझते हैं। प्रबल विद्युत अपघट्य क्या होता है बताओ? प्रबल विद्युत अपघट्य क्या होता है बोलो भाई। ऐसा विद्युत अपघट्य है ना, ऐसा विद्युत अपघट्य जिसे में विद्युत धारा प्रवाहित करने पर वह अपने आयनों के रूप में पूर्ण रूप से वियोजित हो जाए, क्या कहलाता है? प्रबल विद्युत अपघट्य कहलाता है। क्या लिखोगे परिभाषा में? ऐसा विद्युत अपघट्य जो जिसमें जिसमें विद्युत धारा प्रवाहित करने पर, विद्युत धारा प्रवाहित करने पर, प्रवाहित करने पर या फिर जल में डालने पर पूर्ण रूप से क्या हो जाए? वियोजित हो जाए, वियोजित हो जाए, क्या कहलाता है? प्रबल विद्युत अपघट्य कहलाता है। प्रबल विद्युत अपघट्य कहलाता है, प्रबल विद्युत अपघट्य कहलाता है, है ना। ऐसा विद्युत अपघट्य जिसमें विद्युत धारा प्रवाहित करने पे क्या पूर्ण रूप से वियोजित हो जाए तो उसे क्या कहते हैं? प्रबल विद्युत अपघट्य कहते हैं। जैसे आपके सामने NaCl हो गया, है ना, NaOH हो गया, है ना, KOH हो गया, HCl हो गया, ये सब प्रबल विद्युत अपघट्य है जिसे जल में डालोगे पूरा रूप से वियोजित हो जाएंगे। अच्छा एक बात मैं और बता दूं, प्रबल मतलब क्या होता है? तेज। ऐसे बच्चे जो तेज हो, जिनको एक बार पढ़ाएं पूरा समझ में आ जाए, तेज बच्चों को प्रबल बच्चे कहा जाता है। मतलब वही बात, ऐसा विद्युत अपघट्य होता है जिसको एक बार डालोगे पूर्ण रूप से वियोजित हो जाएगा, तो प्रबल विद्युत अपघट्य हो जाएगा। आप समझ में आया? इससे भी याद कर सकते हो, याद रख सकते हो दिमाग में, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। आगे चलते हैं हम लोग। अच्छा अच्छा ना, आगे चलने से पहले एक क्वेश्चन और है, एक क्वेश्चन और है, दुर्बल विद्युत अपघट्य, दुर्बल विद्युत अपघट्य, दुर्बल विद्युत अपघट्य क्या होता है बताओ? जस्ट उसका उल्टा है ना। ऐसा विद्युत अपघट्य जिसमें विद्युत धारा प्रवाहित करने पर पूर्ण रूप से अपने आयनों के रूप में वियोजित ना हो तो क्या कहलाता है? दुर्बल विद्युत अपघट्य कहलाता है। क्या लिखोगे परिभाषा में बताओ? ऐसा, ऐसा विद्युत अपघट्य जिसमें क्या हो, विद्युत धारा प्रवाहित करने पर क्या हो, पूर्ण रूप से, है ना, रूप से क्या हो, वियोजित, वियोजित ना हो, ना हो, क्या कहलाता है बताओ? दुर्बल विद्युत अपघट्य कहलाता है, दुर्बल विद्युत अपघट्य कहलाता है, अपघट्य कहलाता है, ठीक है। याद कैसे करोगे बताओ, याद कैसे करोगे भाई साहब? ऐसे बच्चे जिसको पढ़ाओ एक बार में कुछ समझ में ना आए, दुर्बल विद्युत अपघट्य, कमजोर बच्चे, है ना, ठीक है, याद कर लोगे। उदाहरण बता दें, चलो जी उदाहरण कर लेते हैं। उदाहरण, उदाहरण देखिए आपके सामने C H three C O N A लिख दिया मैंने, है ना, C H three C O H हो गया, ये सब इसके एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है। कितना समय हो गया? पंद्रह मिनट हो गया। मैं ज़्यादा समय नहीं लूँगा आप लोगों का, क्यों? क्योंकि कुछ बच्चे कहते हैं आप कम कम क्लास लेके बड़े क्लास ले लेते हो, है ना। तो आपके आज कितने क्वेश्चन तैयार हो चुके हैं? तीन से चार क्वेश्चन तैयार हो चुके हैं, है ना। अब हम क्या करने वाले हैं, पांचवा क्वेश्चन आपको कराने वाले हैं। नेक्स्ट समीकरण, इलेक्ट्रोड विभव तथा विभव के बीच समीकरण लिखना है, यानी नर्न्स्ट समीकरण आपसे लिखना है, नर्न्स्ट समीकरण आपको बतानी है।
प्यारे बच्चे, आप लोगों की जो किताब है ना, बहुत भयंकर तरीके से ये सब क्वेश्चन आपकी किताब के हैं, है ना। किताब के क्वेश्चन में पहले ही कैप्सूल क्लास में याद कराने का संकल्प ले रखा है। देखो नर्न्स्ट समीकरण क्या होता है, एक वैज्ञानिक थे जिन्होंने किसी ताप टी पर धातु के इलेक्ट्रोड विभव और मानक इलेक्ट्रोड विभव आदि सांद्रता के मध्य संबंध बताया, है ना। वैज्ञानिक, वैज्ञानिक नाम क्या था इनका, नेस्ट, नेस्ट ने, ने क्या हुआ, मानक इलेक्ट्रोड विभव, मानक इलेक्ट्रोड विभव, इलेक्ट्रोड विभव, मानक इलेक्ट्रोड विभव ई नाट, इलेक्ट्रोड विभव, इलेक्ट्रोड विभव ई, ठीक है, तथा इलेक्ट्रोड विभव ई तथा, है ना, इलेक्ट्रोड विभव ई तथा इलेक्ट्रोड विभव ई, मानक इलेक्ट्रोड विभव ई नाट, इलेक्ट्रोड विभव ई तथा विलयन के, विलयन या तथा विद्युत अपघट्य लिखो यहाँ पे, विद्युत अपघट्य, अपघट्य के सांद्रता के मध्य क्या हुआ, है ना, संबंध बताया, संबंध बताया, जिसे क्या कहते हैं, जिसे क्या कहा जाता है, जिसे नष्ट, जिसे नष्ट समीकरण कहा जाता है, जिसे क्या कहा जाता है, नर्न्स्ट समीकरण कहा जाता है। अच्छा, नर्न्स्ट समीकरण क्या होता है, E naught, E naught is equal to E, है ना, क्या होता है बताओ, बोलो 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 सभी लोग। अच्छा, E sorry, E is equal to E naught minus क्या होता है बताओ, two point three zero three R T upon N F log, है ना, वन अपान एम प्लस, ये आपका नेक्स्ट समीकरण होता है, है ना। हालांकि न्यूमेरिकल क्वेश्चन लगाने के लिए कुछ अलग होता है, उसके बारे में हम लोग अपने अपने क्लास में डिस्कस करेंगे, जब न्यूमेरिकल की क्लास लगाएंगे ना, उसमें डिस्कस करेंगे। यहाँ तक क्लियर है। अच्छा, यहाँ पे लिख लो सभी लोग कौन क्या है, इसमें आर आपका क्या है, गैस नियतांक है, है ना, ठीक है। ई क्या है, इलेक्ट्रोड विभव है, इलेक्ट्रोड विभव है, ठीक है। और ई not cell क्या है, ई नाट क्या है, मानक इलेक्ट्रोड विभव है, मानक इलेक्ट्रोड विभव है, ठीक है। टी क्या है, ताप है, यम क्या है, सांद्रता है। ये सब चीजें यहाँ पे दे रखी, ठीक है। यम क्या है, सांद्रता है, ठीक है प्यारे बच्चे। चलो अब होमवर्क की ओर चलते हैं, लिख लेना, प्रैक्टिस कर लेना, याद कर लेना, इतना तो काफी है आप लोगों के लिए, ठीक है। अच्छा एन एफ होता है यहाँ पे, है ना, एफ भी होता है, ठीक है, एफ फैराडे की नियतांक है। अब ये होमवर्क है आपका सब्जेक्टिव क्वेश्चन वाला। विद्युत रासायनिक श्रेणी किसे कहते हैं, इसके प्रमुख लक्षण और उपयोग, ये तीन चीज आपके लिए होमवर्क है, करके आना, बताना कमेंट में, ठीक है। ये होमवर्क हो गया। साथ में ये आपका कमेंट बॉक्स वाला होमवर्क है, ठीक है। कमेंट बॉक्स में सब लोग इस क्वेश्चन का होमवर्क देना, ठीक है। कैसे देना है मैं बता देता हूँ। Hashtag alpha A L P H A alpha I N S T I T U T. हमारे अल्फा आर्मी के सभी प्यारे भाई बहन, अल्फा परिवार के, सबसे पहले तो हैशटैग alpha institute लिखोगे, ठीक है। इसके बाद अपना नाम लिखना है आपको, नेम लिखना है। नेम के बाद आपको यहाँ पे होमवर्क जो है वो लिख देना है। ये काम करना है सभी को। जो बच्चा रेगुलर क्लास करेगा, हम 15-20 दिन 25 दिन बाद उन बच्चों को मैं देखूंगा कि कौन बच्चा रेगुलर क्लास कर रहा है, रेगुलर मेहनत कर रहा है, उन सभी बच्चों को हमारे तरफ से उसके घर एक गिफ्ट भेजा जाएगा, है ना। इसलिए बस कि ताकि आप रेगुलर रहो, रेगुलर क्लास करो। इससे क्या होगा, अगर रेगुलर क्लास करोगे तो आपकी तैयारी बेहतरीन होगा। असली गिफ्ट तो आपकी माँ सरस्वती आपको देंगी, है ना, रिजल्ट। लेकिन उससे पहले एक गुरु होने के नाते आपके मनोबल को हाई करने के लिए हम ये कर रहे हैं। तो आप कोशिश करना कि रेगुलर रहो क्लास में, गिफ्ट आप लोगों के घर जाएगा इस महीने के लास्ट तक, है ना। जो बच्चे 17 बच्चे थे जुलाई के लास्ट तक उनके घर चला जाएगा, और लगातार इस जुलाई में जो बच्चा क्लास किया होगा अगस्त में उस बच्चों को मैं गिफ्ट दूंगा। लेकिन रेगुलर क्लास में होना चाहिए। कमेंट में देखूंगा कौन रेगुलर है कौन नहीं है, बस मैं ये जानता हूँ, है ना। कमेंट देखूंगा, है ना, रेगुलर कौन रहता है, ठीक है प्यारे बच्चे। और क्वेश्चन का आंसर कमेंट में दिया करो, ठीक है। ये भी आंसर अगर हो सके तो टाइप कर सकते हो तो कर देना, नहीं तो अपने कॉपी पे लिख लेना। कॉपी पे लिख कर आप लोग इंस्टाग्राम तो जानते हो मेरा, एट द रेट क्या है, alpha A L P H A P H A alpha I N S T I T U T at the rate, ये होता है, इसका अंडर स्क्वायर ये है, इस पे भेज सकते हो या फिर टेलीग्राम पे भेज सकते हो। टेलीग्राम नंबर तो आप लोगों को पता ही है, है ना, उससे मैं देख लूंगा, ठीक है। चलो जी, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। सभी को जय मां सरस्वती। जबरदस्त तरीके से पढ़ाई करना, आज दिन भर इतना पढ़ना, इतना पढ़ना दिन भर कि भाई शाम को दिल खुश हो जाए कि हाँ आज का दिन तो मैंने पढ़ा 95 प्लस के लिए। बस ये सौगात के साथ मैं सभी को फिर से बोलना चाहता हूँ, गुड मॉर्निंग सभी को, जय मां सरस्वती, जय श्री राम। अच्छे तरीके से मेहनत करो, जय हिंद सभी को।